नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चुनाव अपने अंतिम चरण में चल रहा है और चुनाव की गहमा-गहमी इतनी बढ़ गई है कि आप तक सारी खबरें पहुंच रही होंगी। आपको पता चल रहा होगा कि अब स्थिति क्या है और कितनी बड़ी लड़ाई है। इस लड़ाई को आप महाभारत के रूप में देख सकते हैं। महाभारत में जिस तरह से न्याय और अन्याय को लेकर के दो खेमे बन गए थे और राजतंत्र के साथ जो आम जनता है वो भी राजा के साथ रहने और न रहने के लिए मजबूर थी। कुछ लोगों की मजबूरियां थी जो राजा के साथ रहने के लिए मजबूर थे, क्योंकि कहा जाता है कि राजा हमेशा सच्चा होता है, राजा हमेशा ठीक होता है, राजा हमेशा उचित करता है। और ऐसी स्थिति दो ट्वेंटी ट्वेंटी के चुनाव में देखने को मिल रही है। लेकिन शायद ये भूल गए हैं वर्तमान स्थिति में राजनेता कि ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र की सबसे बड़ी जो वास्तविकता है, खूबी है, वो है लोकतंत्र में लोगों के लिए तंत्र का काम करना। Nitish कुमार को लेकर के जिस तरह की बातें चल रही हैं और Nitish कुमार को लेकर के जितनी भी बातें सामने आ रही हैं, उन सब बातों का एक ही बात है कि Nitish कुमार ने अपने पंद्रह साल में क्या किया, पांच साल में वो क्यों नहीं बता रहे हैं कि उनका विजन डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट क्या है। क्या किसी दूसरे के आइडियोलॉजी को उठा करके आगे बढ़ना उचित होगा अगर वो आइडियोलॉजी पूरी तरह से विफल है? चिराग पासवान ने सीधे तौर पे Nitish कुमार को चैलेंज कर दिया है। Chirag ने Nitish को ओपन चैलेंज करते हुए कहा है कि आप अगर कुछ किए हैं तो जनता के सामने रखिए, आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, कोई विजन डॉक्यूमेंट्स नहीं है। दो हज़ार पंद्रह में एनडीए के खिलाफ जो आपने शपथ पत्र, घोषणा पत्र दिया था, उस घोषणा पत्र पर आज भी आप कायम हैं, जो कि आपके असफलता का स्मारक है। चिराग पासवान ने कहा है कि आपको पता नहीं है कि आप क्या करने जा रहे हैं Bihar के साथ। Bihar के साथ जिस तरह का आप व्यवहार कर रहे हैं, आप Bihar को बर्बाद करने जा रहे हैं। अब तक आपके सात निश्चय ने पूरे Bihar को तबाह और बर्बाद कर दिया है। इतना ही नहीं, चिराग पासवान ने साफ तौर पे कहा है कि इस बार आपसे ज्यादा सीट लेकर के आएंगे। उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि जदयू से एलजेपी को ज्यादा सीट आ रही है, क्योंकि जदयू को लोगों ने नकार दिया है और एलजेपी में लोगों ने अब भविष्य देखा है। हमारे पास विजन डॉक्यूमेंट है, हम Bihar फर्स्ट बिहारी फर्स्ट बना जा रहे हैं, Bihar को बदलने की हम कवायद में लगे हुए हैं और ये कोई व्यक्ति से नहीं है। पिछले एक साल में हमारे संग्रह किए गए हुए डाटे और जिस तरह का पूरी तरह से आपका अफसरशाही हावी है, लोग त्रस्त हैं, एक छोटी सी काम के लिए लोगों को घूस देना पड़ता है, पैसा देना पड़ता है, यह है आपका Bihar. और आपने ऐसा Bihar बना दिया Nitish कुमार जी कि आप कुर्सी पर बैठे रहना चाहते हैं और आपके अफसर लोगों को तबाह करते हैं। ये वो स्थिति हो गई है जब अंग्रेजों के जमाने में कोड़े बरसा बरसा करके लेवी वसूली जाती थी।
आप बताइए कि आपके अफसर अगर है आप में मादा तो आप अपने अफसरों का लिस्ट दीजिए कि कौन से ईमानदार अफसर है। एक बार फिर से चिराग पासवान ने इशारा किया है कि Nitish कुमार के राज में भ्रष्टाचार सबसे चरम पर है। पांच साल का ब्यौरा मांगा है और कहा है कि निश्चित रूप से यदि आप हिसाब किताब नहीं देते हैं तो आप में कहीं ना कहीं खोट है, क्योंकि हिसाब की चोरी वही करता है जिसमें कहीं ना कहीं कोई कमी रहती है। आप झूठ बोलते हैं Bihar की जनता से कि आप विकास की तरफ जा रहे हैं, आपने विनाश लिख दिया है और आगे आने वाले समय में जैसे भी होगा एलजेपी आपको सत्ता में जाने से रोकने का काम करेगी। चिराग पासवान के इस चैलेंज को देखना होगा कि अब इस पर क्या प्रतिक्रिया आती है। शुरुआत तो हो ही चुकी है और चिराग पासवान को सत्ता से दूर रखने के लिए, अपने से दूर रखने के लिए Nitish कुमार की टीम और जदयू पूरी तरह से तैयारी कर रही है। भारतीय जनता पार्टी भी यदा कदा हमला करती है, पर अमित शाह ने कुछ और बातें कही है। अब देखना होगा कि चिराग पासवान ने जो सीधे तौर पे Nitish कुमार को ओपन चैलेंज किया है उसका क्या परिणाम होता है, क्योंकि कल से बहुत कुछ और होने वाला है Bihar की राजनीति में। जुड़े रहें Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला यहाँ कभी नहीं थमता है। नमस्कार।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।